हेलो दस्तों आज की इस वेडियो में मैं आपको बताने जाना कि कैसे copy की जाता है one string के value को string दुसरे string में तो जैसे मैंने इंटर किया पहला string है str1 ठीक है यहाँ पर मैंने इंटर किया और रियान तो यह जो रियान है यह copy होना चाहिए str2 और 2 में रियान यह आ जाना चाहिए तो चलिए इसका code लिखते है तो यहाँ पर मुझे integer variable चाहिए int i उसके बाद दो can variable लेते है कैर str1 जिसके size 12 यहाँ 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 विया है और फिर str 2 ईसके size 12 यहाँ आपे printf function इंटर दा स्ट्रेंग और यहां पर हम जो कुछ भी इंटर करेंगे स्कानफ फंक्शन लिखना है तो जो कुछ भी इंटर करेंगे तो स्कानफ फंक्शन के थिरो स्ट्र वन में वो चला जाएगा परसेंट एस लिखना है क्योंकि स्ट्र वन क्या है इंटर क्या है उसके बाद यहां पर पाल लूप हम लिखने जा रहें पाल आई का वैलिए स्टार्ट होगा जेरो से और स्ट्र वन और आई नॉट एकोल तो नॉट और यहां पर आई का वैलिए इंक्रीस होगा पर यहां पर लिखने है इस्ट्र टू और आई एकोल तो एस्ट्र वन और आई पर यहां पर लेकिर हैं इस्ट्र टू और आई तो नॉल वैलू स्ट्र टू और आई पर जाएगा उसके यहां पर रिंटर फंसर यहां लिखने हैं फंसरस्ट प्रोच क सूल और आई क्हां पर और अई हैं लीफ इस्ट्र क कर दोने लासरें वहां आई के लीफ सक्क्रीन. asleep. अस्ट्र कीजें ने कि हां पर अप हम आई धंसर आई केंप्रू? और यहां पर % as दे रहे हैं और str2 का value हम इंट करें जाए हैं तो यह है कोड जिसे हम किसी भी string का value दुसरे string में और डाल सकते हैं तो चलिए इसको execute करके रहे हैं यहां पर हम enter कर रहे हैं enter the string यह रेखें तो जो कुछ भी enter करेंगे वह str1 में जाएगा यहां पर हम enter करें वार्ने यहां दिखें यह str1 receive के वार्ने को उसके बाद यह process हुआ उसके बाद str यहां प्रिंटर function है तो यहां पर प्रिंट हो रहा है str1 value successfully copied to str2 और जो value है वार्ने वार्ने copied होगी अब कोड और साही सब्सक्राइब चलिए इंटर करते हैं यहां पर hello इंटर करें यहां पर hello इंटर करें दिखाने जा रहा हूँ तो यह है code तो इस code को अगर debug किजीगा तो control सबसे पहले main function पर आएगा उसके बाद यह अंदर जाएगा तो यहां पर मैंने integer variable लिया है i तो यहां पर दो care variable लिया है पहला है str1 और दूसरा str2 तो पहला variable है str1 और इसका मैंने size दिया है 12 यहां पर मैंने size बाड़ा दिया है तो इससे बाड़ा element ही str1 में डाल सकते है अगर आपको जादा चाहिए तो यहां पर size increase करना पर एक तो यहां पर एक और variable str2 तो दुनों array टाप करना दुनों का size में नहीं 12 उसके अगर प्रिंटर function है तो जो कुछ भी double code के अंदर वो output screen पर display होगा enter the string वो output screen पर display होगा और इसके अगर function है जो कुछ भी enter करेंगे तो str1 array टाप है चलिए सबसे पहले इसका array कर देते हैं और फिर indexing कर देते हैं तो यहां पर 0 index यहां पर 1 यहां पर 2 यहां पर 3 तो यहां पर str1 str में हम इंटर कर रहें san as an तो 0 index s आगिया 1 पर a 2 पर n आपर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर 3 से 11 तक 0 से 0 से 11 तक और सभी में नर्काक्टर स्टो ज़िए 2 का भी हम इंडेक्सिंग कर दें तो इसका भी इंडेक्स 0 से start होगा increase होगा 1 से 2 3 यहां पर यह 11 तक यह 11 तक चाहेगा तो यहां पर फॉर्डू पर आई का बाए start होगा 0 से check करेगा str1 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 str2 str1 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 फिर से यहां पर i का value increase होगा, तो i का value 2, check करेगा, to less than equal to, str1 of 2 position, n है, n not equal to, ना है, जरी condition सही है, तो यह अंदर जाएगा, str1 of 2 position, str1 of 2 position, str1 of 2 position पर n है, तो n जाएगा, str2 of 2 position, so 2 of 2 position, यहां पर n store जाएगा, फिर से i का value increase होगा, तो i का value 3, check करेगा, str1 of 3 position, null character है, तो null character not equal to null character, so conditions जाही नहीं है, तो control यहां पर आएगा, यहां पर str2 of i का value 3, str2 of 3 position, यहां पर store करेगा, null character, और फिर यहां control जाएगा, printer function है, तो यहां पर, यह output screen पर display होगा, str1 value successfully copy to str2, और यहां पर str2 का value क्या है, sam, तो sam, तो sam, पर display होगा, और इसके बाद, यह main function से पाहँ जाए, तो यह है, dry end method, जिससे किसी भी str2 के value का हम दिसरे str2 में, और डाल सकते है, तो यह simple sort code है, तो मैं असर करते हूँ कि, यह code आपको समझ में आगया होगा, और यह पर doubt है, तो आप, comment कीजिए, ज़र रिप्लाइ करना, तो आज की वडेर में, इतना ही मिलते हैं, निव टापिक के साथ नहीं मिलते हैं, thank you,